हेलो नमस्कार सात्यू स्वागता है हमारे यूट्यूब चैनल में तो आज का वीडियो का टॉपिक है कि स्पार प्लक कैसे पता करें ठीक है या सौड है बहुत ही आसान तरीका है आप इस तरीके से अपनी बाइक का चेक कर सकते हैं कि ठीक है या ख़राब है है अगर आपकी बाइक Um quality hype है तो दो लगा चेक कर सकते हैं और लेक्व सेल्फ नहीं तो किक्से भी कर सकते हैं लेकिन कुछ शापधनी बर्तनी होगी सापधनी क्या है हम बताते हैं यह उस प्लक देख रहे हूँ का करेंट निकलता है इसमें इसका द्यार रखना है पहले तो आपको इस तरीके से रख देना है इस पार फ्लक ताकि यह पखड़ना पर यहां से और करेंट नहीं लगेगा और पखड़ने की आहँ सकता है तो इसे देख रहो हूंग एडापटर प्लस्टिक वाला फायवर वा में और इस वाइक में तो शैल फे तो हम सैलफ चेक करेंगे कि मानने की हमें जूर्त नहीं है इसमें चावी को अन करना है और चाश्य को ऑला बातन है इसको लगाना और यज़ा रखना है कि अ इत्रों बाती ज़्यादा एक बार और चेक रहत है अब आप समझ गए होंगे लिकिन एक बार और बता देता हूं में तो यह देखा ही दे रहे होगा इसका यह पॉइंट है इसके चारों तरफ क्रेंट आ रहा है और इसके चालो तरफ क्रेंट आएगा इस तरीके से तो यह इस पार्ट प्लक खराब है और यह पॉइंट देख रहे होंगे अंदर जहां पर मेरा पेज़कर रखा है यहां पर अगर क्रेंट आएगा इस साइड में तो इस पार्ट प्लक सही होगा इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं इस पार्ट प्लक खराब है यह सही है और सही वाले इस पार्ट प्लक का प्रेंट चेक करके दिखाएंगे आपको डेमो की तोर पर एक प्लक हमारे पास सही है उसका हम दिखाते हैं तो यह इस पार्ट प्लक है हमारे पास यह ठीक है इसका च अब आपको चेक कराते हैं देखना होंगे बिलकुल करेंट इसमें सही आ रहा है तो इस तरीके से चेक करना होता है आपकी बाइक अगर बंद हो जाती राज्ते में तो इस तरीके से चेक कर सकते हैं और पता लगा सकते हैं कि प्लक खराब है या सही है और बाइक के साथ में एक स्पार प्लक एडवांस होना चाहिए ताकि खराब हो जाए तो दुसरा चेंज कर दें तो इस तरीके से आप आसानी से चेंज कर सकते हैं तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को सेर करें मिलते हैं फिर नेक्स वीडियो में जय हिन जय भारत